मंगलवार है आज नया दिन है नई शुरुआत है और कोरोना के ताजा आकड़े भी सामने आ चुके हैं बढ़ रहे हैं मामले तमाम घटना करम हम आपको दिखाएंगे लेकिन शुरुआत करते हैं किस तरीके से किस राज में अब तक कितने मरीज हैं सबसे पहले नंबर है महर बात करेंगे इसके बाद तमाम राज्यों की आपको दिखाएंगे किस राज्य में कैसे लगातार आखड़े बढ़ रहे हैं लेकिन जैसा कि हमने पहले भी आपको बताया कि महराश इस वक्त चार्ट में सबसे उपर बना हुआ है होम आइसुलेशन वाले मरीजों के लिए नए इंतजाम किये जाएंगे ये कहा जा रहा है साथी अब किस तरीके से दिल्ली में इंतजामों को और ज्यादा दुरुस्त किया जा रहा है हर जिले से सीधे मरीज के संपर्क में सरकारी टीमें रखी जाएंगी यानि कि जिलेवार तरीके से अब तमाम जगों को बाट दिया गया है आज से दिल्ली गाजयाबार बॉर्डर सील कर दिया गया है पहले इस बॉर्डर को खोल दिया गया था लेकिन आज से एक बाद फिर से ये बॉर्डर सील हो चुका है पान, गुटका, तंबाकू की बिक्री से रोक हट चुकी है ये राजस्तान का अपडेट हम आपको दिखा रहे हैं वहाँ पर पूरी तरीके से अभी ने अलाव कर दिया गया है राजस्तान की अगर बात कर ले तो वहाँ पर रेट जोन में टाक्सी को इजाज़त दे दी गई है यानि की रेट जोन में भी टाक्सी चल सकेंगी राजस्तान ने पार्क खुलने की अनुमती है यानि की सेर की जा सकती है, पार्क में लोग जा सकते है लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना जरूरी है यह मार्शल परदेश का रुक करेंगे यहाँ पर कई जिलो में नाइट कर्फियू 30 जून तक बढ़ा दिया गया है नाइट कर्फियू यानि कि शाम 7 बढ़े से सुभा 7 बढ़े तक कई जिलो में यह नाइट कर्फियू लागू है आज से घरेलू उड़ाने आनपदेश में शुरू कर दी गई है देशवन में कल से शुरू हुई थी लेकिन आनपदेश में आज से शुरू हो चुकी है खबरों के सलसला को आगे बढ़ाते हैं बात करते हैं दिल्ली की ही दिल्ली से सटे नॉइडा में एक सोसाइटी को सील करने पर पुलस और यहां रहने वालों के बीच काफी जादा विवाद हुआ पुलस नॉइडा एकस्टेंशन स्थित एक सोसाइटी सील करने पहुँची अपकि ना कोई शेलरी कटेगी, आपको वो खुदी नहीं पुलाएगी मैंने क्या का सुनिए, मैंने क्या का सेलरी तो अल्रडी गटेगा धनी जाड़िये आप याद देखिये, हम सामने खड़े है हम सामने खड़े हम भी नोकरी कर रहे है कि बात रही है कि कि उसकारी में सब्सक्राइब है था मेरे थीस पर राज़िये थीकि दोनों ही बात ने का मैं जितना पुलाइट हूं अगर मैं यहां पिर और उस्टाइब यहां पिका म captain कि मेरी कि coordin कि कितनी है हम जो भी है निएम कानून भाथ करना है जिसको चाज़ जाएगा जिसको नहीं जाना नहीं जाएगा इस इस तक्षण और बार आपने हैं वह जो दो का आप यह हर पासिलिटिजिए के लिए नि को थिकल य 데ितो यह आप दियम साब से निवेजन कर सकते हैं वोई भूख से दुखिए जो मजदूर पलायन कर रहे हैं उनको भी भूख से मरने नहीं दिया गया है मैंने क्या कहा हूँ अगर ऐसे सुनिये मैंने क्या कहा है व вещи दिल्ली में नौकरी करने वाले गाज़ियाबाद के लोग के लिए आख से परिशानी का सबब है क्योंकि गाज़ियाबाद में करोना केज बढ़ने के बाद जिला प्रशासन ने दिल्ली गाज़ियाबाद बॉरडर को एक बाद पिर से सील कर दिया है गाजियाबाद से दिल्ली और दिल्ली से गाजियाबाद आने वालों के लिए आग से फिर मुसीबतों का दिन है गाजियाबाद में कोरोना के बढ़ते केस के बाद जिला परिशासन ने फिर से दिल्ली गाजियाबाद बौर्डर सी कर दिया है जिला प्रशासन के मताबिक गाजियाबाद में ज्यादा तर कोरोना केस दिल्ली की वज़े से आ रही है दिल्ली गाजियाबाद बॉर्डर सील हो गया है गाजियाबाद प्रशासन ने गाजियाबाद की तमाम सीवाओं को सील करने का निर्डे लिया और उसके बाद एक बार फिर से सुबह से ही जो जाम है वो लगने लगा है या अगर आप देखेंगे कि किस तरह से जो गाड़ियों की कतारे हैं वो सुबह से ही लगने लगी है क्योंकि जो प्रशासन है वो हर गाड़ी को यहाँ पर चेक कर रहा है केवल विशेश सेवाओं जरूरी सेवाओं वाली गाड़ियों को ही अनुमती मिलेगी वो भी आईकार दिखा कर डॉक्टर स्वास्त कर्मी पुलिस बैंक कर्मियों पत्रकारों को आईकार के साथ आने जाने की छूट होगी लेकिन दिल्ली से हॉट्सपॉट एरिया से आने वाले किसी भी शक्स को आने नहीं दिया जाएगा आदेश में कहा गया है कि जो लोग दिल्ली के सरकारी दफ्तरों में काम करते हैं वो हर हाल में सुभा नौ बजे तक गाजियाबाद सीमा छोड़ दें यूं तो बॉर्डर सील करने का आदेश आज से लागू हुआ है लेकिन कल जिला दिकारी का आदेश आने के बाद से ही बॉर्डर पर जैकिंग शुरू हो गई जिससे जाम लगना शुरू हो गया था गाजियाबाद में कल कोरोना के चार नए मामले सामने आए इस तरह कुल केस की संख्या 231 हो गई हाला केस में 192 लोग सही हो चुके हैं एक्टिव केस सिर्फ 37 है पुनित शर्मा और अर्विन दोच्छा के साथ अनुज मिश्रा गाजियाबाद आच्टा पहले एक बार इस तरीके की यहां से गाजियाबाद प्रशासन की तरब से कहा गया था की बारडर को सील किया जाएगा और उनको यह लगता है कि दिल्ली के होट स्पॉट इलाके से जो लोग आ रहे हैं उनकी वज़े से इस तरीके के घटना को अंजाम हो रहा है और यहां पर कोरोना संक्रमण फैल रहे हैं गाजियाबाद बॉर्डर की जो सिच्वेशन है इस वक्त नेहा आप देख रहे हैं कि किस तरीके से यहां पर फारी संख्या में गाडियों की भीड लगी हुई है कोई भी जो पुलिस प्रशासन का जो शक्स है वो बॉर्डर के उस पार किसी को जाने नहीं दे रहा है जो भीड है पूरी करीब दो किलो मीटर लंबी यहां से लेकर के आगे जो पूरा नेसनल हाईवे है इस हाईवे पर लंबा जाम लगा हुआ है लोगों का ये कहना है कई लोगों से हमारी बाचीत हुई है तो उनका ये कहना है कि ये बात क्लियर होनी चाहिए कि दिल्ली में जो आफिसेज हैं वहां पर जाने के लिए यहां का प्रशासन किस तरीके से पास बना रहा है हाला कि गाजियाबाद प्रशासन का ये कहना है कि जो essential services से जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए किसी भी तरीके की दिक्कत नहीं होगी उनको आने जाने दिया जाएगा साथी पैरा मेडिकल या मेडिकल स्टाफ होगा या बैंकिंग से जुड़े हुए जो लोग होगे उनको आने जाने दिया जाएगा लेकिन आलम ये है गाजियाबाद बॉर्डर पर कि एक लंबा जाम पूरा NH24 से जो यूपी की तरफ पूरा रास्ता जाता है या गाजियाबाद की तरफ जो रास्ता जाता है उस पूरे रास्ते में यहाँ पर लंबा जाम लगा हुआ है और इसकी वज़े से लोगों को खासी समस्या भी हो रही है यहाँ के प्रशासन का यह कहना है कि medical staff जो गाजियाबाद का है उन्होंने जो assessment किया है उस assessment में यह साफ पाया है कि गाजियाबाद में जो भी कोरोना संकुरमण के cases फैल रहे हैं वो दिल्ली से उनका आने जाने का सिलसिला रहा है, वो किसी न किसी तरीके से दिल्ली आते जाते रहें और इसकी वज़े से यहाँ पर कोरोना संक्रोड फैला है, इसके बाद अब दूसरी बार इस तरीके से यहाँ पर बॉर्डर को सील किया गया, इससे पहले भी सील किया गय लेकिन लॉकडाउन 3 में इस तरीके से छूट भी नहीं थी कि लोग एक जगे से दूसरी जगे जा सके लेकिन लॉकडाउन 4 जो है नेहा इसमें काफी छूट दी गई है दिल्ली में भी अलग-अलग जगे पर जो आफिस मौजूद हैं वहां पर भी यह कहा गया है कि लोग आ पूरा भी यहां किähän से गाजी पूर मंडी के लिए भी रास्ता जाता है उस रास्ते से बहुत तरे लोग फाला और सब्जी ले करके आ है उनसको भी पूछतास पुलिस की तरफ से की जा रही है लेकिन क्योंकि वो इसेंसियल सर्विसेस से जुड़े हुए है इसलिए उनको जाने दिया जा रहा है लेकिन बहुत सारी आप गाड़ियां जो लाइन में देख रही है इससे पूछतास जब इनसे की जाती है तो कई लोगों को ये भी पता नहीं है कि उनके पास जो आइडेंटी कार्ड है उसके जरिये उनको आने जाने दिया जाएगा नहीं इस तरीके के यहाँ पर जो कदम उठाय जाने तो प्रशासन को इसमें ये देखना पड़ेगा कि जिन लोगों के आफिसेस खुले हैं उनको किस तरीके से आने जाने की छूट मिलेगी हलाकि ये कहा गया कि 9 बजे के पहले जिन लोगों को दिल्ली में जाना है वो लोग काम करने के लिए जा सकते हैं और 6 बजे के बाद वो लोग अगर आएंगे तो उनको किसी भी तरीके से यहाँ पर छूट देने की कोशिस की जाएगी लेकिन प्रशासन का ये कहना है कि कोरोना संक्मड जिस तरीके से दिल्ली में फाइल रहा है उसकी वज़े से गाजियाबाद का जो इलाका है यहाँ भी संक्मड आ रहा है कि हाला काबू में है और दिल्ली वालों को डरने की जरुवत नहीं है कोरोना की दहिशत ने दिल्ली वालों को परिशान कर रखा है बढ़ते हुए आकड़े दिल्ली को डरा रही है लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री दिल्ली वालों को भरुसा दे रही है कि डरने की कोई जरुत नहीं है, हालात नियंत्रण में है लॉक्डाउन, 17 तारिख को लॉक्डाउन में काफी ढेल दी गई थी, एक हफ्ता हो गया सरकार ये यकीन तब दिला रही है जब कोरोना केस लगातार बढ़ रही है आपको बता दें कि डिल्ली में कोरोना संक्रमितों कांकडा 14,053 हो गया है 635 नए संक्रमित मिले है दिल्ली में कोरोना से अब तक 261 लोगों की मौत हुई है कोरोना के बढ़ते केस को देखते हुए दिल्ली सरकार कुछ नए इंतिजाम करने जा रही है दिल्ली में जो कोरोना मरीज होम आईसोलेशन में हैं उन तक जरूरी चीजें पहुँचाने के लिए हर जिले में टीम तयार करने को कहा गया है ये टीम सीधे मरीज के संपर्क में होगी साथ ही दिल्ली के 117 अस्पतालों को निर्देश दिये हैं कि वो अपने अस्पताल के 20 फीसेदी बैड कोरोना मरीजों के लिए आरक्षित रखेंगे दिल्ली के 117 प्राइवेट अस्पतालों में और जारी कर दिये कि 20 परसेंट उनको अपने बैड करोना के लिए रखने पड़ेंगे तो इससे प्राइवेट सेक्टर के अंदर जो प्राइवेट अस्पताल है उनकी अंदर लगबग 2000 नए बैड आज से एवेलेबल हो गया है इन इंतजामों के बीच करोना के नए मामले सरकार की चिंता बढ़ा रही है पुर्वी दिली के मंडावली थाने का एक सब इंस्पेक्टर करोना पॉजिटिव मिला है सब इंस्पेक्टर को घर में ही क्वारिंटीन कर दिया गया है तंसीम हैदर के साथ चिरागोठी दिली आज तक मुंबई का बरुक करेंगे जहां करोना के मामले इतनी तेजी से बढ़ रहे हैं कि जल्दी ये शहर दुनिया का सबसे बढ़ा करोना होट स्पोट बन सकता है दुनिया के दूसरे तमाम बड़े शहरों ने बहुत हद तक करोना पर काबू पा लिया है लेकिन मुंबई में हालाग हाथ से फिसलते दिख रहे हैं रात के बारा बजे जिस मुंबई में दिन निकलता था वहाँ आज जिन्दगी के चेहरे पर बेनूरी के बारा बजे हुए कोरोना ने शहर के चप्पे चप्पे पर अपने ऐसे पाँच अमा लिये हैं कि ये शहर अपने चववे पर खड़ा होकर जांकता है कि कब ये कोरोना उसकी गलियों को छोड़ कर जाएगा तीस हजार से ज्यादा कोरोना के मामले मुंबई को ही ने अब देश को भी जराने लगा है लेकिन सरकार कह रही है कि डरो मत दरना कोई कोरोना का समाधान नहीं है लेकिन मुंबई सिर्फ देश का ही सबसे बड़ा कोरोना शहर नहीं है बलकि दुनिया का नंबर वन शहर होने की दिशा में पढ़ चुका है अभी रूस की राजधानी मुंबई के बाद मुंबई दुनिया का सबसे बड़ा कोरोना होट स्पोर्ट शहर है लेकिन जिस रफ्तार से यहां कोरोना बढ़ रहा है इसमें चल्द ही यह मुंबई को भी पीछे छोड़ देगा एक माई को मुंबई में कोरोना के 7,625 मामले थे जो आज 31,972 हो गए है यानि चार गुना से भी ज्यादा मुंबई और मुंबई को दोनों बराबर आकार के शहर है मुंबई में 16 माई को नए केस 884 आये जबकि मौसको में 3,505 वहीं 22 माई को मुंबई में केस बढ़कर 17,59 हो गए जबकि मौसको में घटकर 2,988 16 माई को जहां मुंबई में कोरोना की ग्रोथ रेट 4,81 फीजदी थी वो 22 माई को बढ़कर 6,47 फीजदी हो गई ये लक्षन बताते हैं कि जल्द ही मुंबई कोरोना के बढ़ते मामलों में मौसको को भी पीछे छोड़ देगा आलम यह है कि महराश्ट सरकार के अब तक दोदो मंतरी कोरोना की चपेट में आ जुके है ज्यादा दिन नहीं हुए जब न्यू यॉर्क में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखकर कहा जाता था कि ये नया वुहान है लेकिन कोरोना को न्यू यॉर्क ने कब का पीछे छोड़ दिया अगर न्यू यॉर्क से तुलना करें तो मुंबई में एक मै को नए मामले 751 थे जबकि न्यू यॉर्क में नए मामले 1871 लेकिन 22 मै तक वहाँ नए मामले 202 पर गिर गए और मुंबई में बढ़कर 1751 पर पहुँच गए न्यू यॉर्क ने तो बहुत हद तक कोरोना पर काबू पा लिया लेकिन मुंबई की किस्मत में वैसे अच्छे दिन भी आये नहीं है वैसे सरकार का दावा है कि जून के पहले हफ्ते तक मुंबई में 9000 बेट तयार कर लिये जाएंगे जबकि प्राइवेट अस्पतालों में भी 80% बेट कोरोना मरिजों के लिए होंगे मुंबई से महराष्ट चलता है लेकिन उस से आगे देश की अर्थ हुय अस्था चलती है ऐसे में कोरोना से दिन पर दिन मुंबई के बिगड़ते हालात समूचे देश के लिए खत्रे की घंटी बजा रहे हैं आज तक देरो ये भी किसी से चिपा नहीं कि जल्द आकड़ों के मामले में मुंबई मॉस्कों को पचार देगा और यही नहीं अब इसे भारत का नया न्यू यॉक कहा जा रहा है बिल्कुल नहा जिस तरीके से जो आकड़े बढ़ते जा रहे है क्योंकि पहले अगर एक हफते पहले की बात करें तो जिस तरीके से 1100-1200 के हर दिन मामले नहीं सामने आ रहे थे लेकिन अब है 1400-1700-1800 कुछ दिन पहले तो 1900 मामले एक ही दिन में सामने आये थे अब लगाता जिस तरीके से अलग-अलग जगाओं पे जो बैट्स की फैसिलिटी बनाई जाए जैसे महालक्ष्मी रेसकोस हो गया मुंबई का सबसे बड़ा एक्जिबिशन सेंटर नेसको हो गया, MMRD ग्राउंड हो गया अब ये भी कम पढ़ते नजर आ रहे है क्योंकि जितने जो पेशन्स बढ़ते जा रहे है अब वहाँ पर उनको बैट्स नहीं मिल रहे हम लगाता देख रहे हैं कि हस्पताल के बार जो पेशन्स की जो भीड है, लंबी लाइन है वो बढ़ती जारी है जो medical facility में काम करते हैं, जैसे कुछी दिनों पहले चेंबूर के एक डॉक्टर की मौत हो गई और उनको 10 घंटे तक bed नहीं मिला, तो ऐसे हाला तब होते जा रहे हैं, अभी और ये जो संक्रमंड है, जो करोना वाइरस है, उससे कोई बचा नहीं है, चाहे वो मुंबई पुलि करन जोहर ने भी ट्वीट किया कि उनके घर पे जो दो हाउसमेट थे, उनको करोना वाइरस हुआ है, उसके बाद करन जोहर उनके पूरे परिवार ने जो है, वो पूरा ट्वेस्ट करा वो नेगेटिव आया है, लेकिन सेल्फ आइसोलेशन वो सबी लोग चले गए हैं, त जादा से जादा बेट्स बन सकते हैं, और रोजाना हम आपको करोना से जुड़े तमाम अपडेट्स देते हैं, नया आकडा करोना केसे से जुड़ा हुआ आ गया है, अपसे कुछी देख पहले स्वासमंत्राले की तरफ से जारी किया गया आकडों के बताबिक, पिछले 24 24 घंटे में करोना के केस में 6,535 लोगों का इजाफा हुआ है, देश पर में करोना केस की संख्या 1,145,000 के पार पहुँच गई है, पिछले 24 घंटे में 146 मरीज की जान गई है, मरने वालों की कुल संख्या 4,166 हो गई है, अच्छी बात ये है कि पिछले 24 घंटे में 2,770 तर मरीज ठीक भी हुए हैं अब तक साथ हजार से जादा मरीज इलाज के बाद ठीक हो चुके मजदूरों के लिए रोजाना सेक्रो ट्रेन चलाई जा रही है लेकिन इन में से कुछ ट्रेन ऐसी है जो बहुत देल से अपनी मंजल तक पहुंच रही है रास्ते में फूब प्यास गर्मी से मजदूर परिशान है हालात यह है कि 30 घंटे का सफर 4 दिन में टेक किया जा रहा है अच 4 दिन हो गया, 4 दिन से हम लोग को घुमाना गारी, नई पानी है नई खाना है 4 दिन से हम लोग इसी गारी में है, पबलिक मांग कर रहे हैं मुत्यारी के लिए वो बोला दरबंगा के लिए ट्रेन रास्ते में रुखी तो सारे मज़ूर ट्रेन से बाहर निकल पड़े तब ती गर्मी में सेकडुओं की संख्या में मज़ूर ट्रेन के इंजन के पास जाकर भी हंगामा करने लगे श्रमिक स्पेशल ट्रेन महराश्र के कूला से आ रही थी और बिहार में बाढ़ के पास ये हंगामा हुआ मज़दूरों का कहना है कि उन्हें मोतिहारी का टिकट दिया गया है और ट्रेन पिछले चार दिनों से उन्हें घुमा घुमा कर ले जा रही है सिगनल नहीं मिलने के वज़ा से ट्रेन करीब टेर गटे तक खड़ी रही लोगों का कहना है कि मुसीबत के वक्त वो घर लाट रही है और अब ये सफर भी मुसीबत बन गया है श्रमिक स्पेशल ट्रेनों को लेकर ऐसी शिकायत कई जगाहों से आ रही है विल्ली से बिहार के मुतिहारी जा रही ट्रेन चार दिन में समस्तिपूर पहुँची एक मज़़ूर परिवार को यहीं उतरना पड़ा क्योंकि पत्नी की तबियत अचानक हराब हो गई गड़ से तड़पती महिला ने प्लैटफॉम पर ही बच्चे को जन्दे दिया आनन फानन में महिला को अस्पता ले जाने की दवस्था की गई पिता की गोद में आई नवजात को क्या मालू कि अभी घर तक जाने का रास्ता कितना मुश्किल है समस्तिपूर पहुचने वाली दूसरी ट्रेनों के यात्मियों की भी कहानी ऐसी ही थी कोई 22 तारिक से सफर में था तो कोई भूब ब्यास और गर्मी की वज़ा से वेहार रेल्वे प्रशासन का कहना है कि ट्रेक खाली नहीं मिलने की वज़ा से रूट डाइवर्ट किया जा रहा है कोशिश की जा रही है कि मजदूरों को खाना पिना दिया जा सके बाड से धरमेंद्र कुमार के साथ जहंगीर आलम समस्तिपूर आज रहा है तो देश भर के कई लाकों में भीशन गर्मी की अब बात कर लेते हैं इस तरीके से लगातार गर्मी इन लोगों को झेली पड़ रही है एक तरफ करोना से जंग लड़ी जा रही है दूसी तरफ बढ़ती गर्मी ने मुश्किले और जादा बढ़ा दी है दिल्ली, लखनो, भोपाल, जैपुर, गुरुग्राम जैसे देश के इन बड़े शहरों में आसमान सियाग बरस रही है आज भी इन शहरों का अधिक्तमता अबमान 45 डिग्री रहने का अनुमान है भीशन गर्मी में जिस कोरोना वाइरस के मरने की आस लगाई थी उस गर्मी में वाइरस तो नहीं मर रहा, हाँ, इनसान का शरीर जरूर जुलस रहा है पैदल घर जाते मजदूरों के लिए ये तो गर्मी करेले पर नीम चड़ी जैसी हो गई है एक तरफ कोरोना का डर, दूसरी तरफ लू के थपेड़े, इनसान जाए तो जाए कहा महराश्च्री के आकोला में तो गर्मी ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं 12.47.4 डिगरी के पार पहुंच गया है 10 साल में ऐसी गर्मी नहीं बड़ी, मौतसम विभाग के माने तो अगले 2-3 दिन में तापमान और बढ़ेगा लोगों को घरों में रहने और जादा से जादा पानी पिने की सलाह दी गई है विधर्प के चंदरपुट शहर में भी आसमान से आग बरस रही है 47 डिगरी वाली गर्मी के आगे कूलर एसी भी जवाब दे रही है राजस्थान के धौलपुर में भी गर्मी लोगों की अगनी परिक्षा ले रही है सुमवार को यहां अधिक्तम तापमान 46.4 डिगरी पहुँच गया गर्मी इतनी बढ़ गई है कि लोगडाउन के धील के बाद भी लोग दिन में घर के बाहर कदम रखने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहे है लिए पानी के छिड़काओं की विवस्ता और इस तरह की विवस्ता करवा जना सुनिशित करें ग्वालियर का हाल देख लीजे 12-46 डिगरी के पार है चिलचिलाती गर्मी की तस्वीरे देखकर ही पसीना छूट जाए सिर्फ ग्वालियर नहीं मद्यप्रदेश के 76 पूर जिले में भी गर्मी गदर मचा रही है 12-46 डिगरी तक पहुँच गया है खुले आसमान के नीजे 5 मिनट खड़ा होना भी चिनावती बन गया है मौसम विभा की माने तो गर्मी का सितम 28 मई तक जारी रहेगा उसके बाद थोड़ी रहत मिल सकती है मद्यप्रदेश, महराश्र, राजस्थान समेत उत्पर भारत के कई हिस्सों में हीट वेव भीशन हो सकती है दिल्ली राजस्थान पंजाब हर्याना के लिए रेड अलर्ड जारी किया गया है इन राजियों में पारा 44 से 46 डिगरी रहने का अनुमान है यह जो पीक है वो काल परसु और रहेगा इसलिए आगले दो दिन बहुत महर्त पुन है इसलिए हम बार-बार मेडिया को थ्रू में लोगों को जानकरी दे रहा है कि यह जो 28 तक जो है अपने को यह जो इलाका है जो सेंट्रल इंडिया है उत्तर भारत है जैसे मैंने बताया जो एरिया राजस्थान से लेकर के बिहार शतिजगर इंटेरियर उडिशा मैं महिने के आखरी हफते का पारा ही जून में पढ़ने वाली गर्मी का ट्रेलर दिखा रहा है कोरोना के साथ साथ अब गर्मी भी सिर्दर्द बन गई है लिहाजा लॉकडाउन और भीशन गर्मी की वज़ा से लोग घरों से बाहर कदम रखने से बच रही है दिल्ली से प्रशस्ती शांडिली के साथ आज तक भी रोग देश भर के तमाम शेहरों में कल से घरिलो विमान सेवा शुरू हो चुकी है आज से आंत्वदेश में भी विमान ने उड़ान भना शुरू कर दिया है कर दिल्ली एइपोर्ट से करीब 80 उड़ाने कैंसल की गई थी आज क्या है हाला देखे रिपोर्ट फ्लाइट ऑपरेशन्स फिर से शुरू की गई है और इस वक्त भी हम दिल्ली अंतराश्ट्य हवाई अड़े पर हैं इस तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए अपना समान अंदर ले जाते हुए लोग दिखाई दे रहे हैं फिलाल पहले दिन में जब फ्लाइट शुरू हुई काफी फ्लाइट्स कैंसल भी हुई और बहुत कन्फूजन भी था एरपोर्ट पर लेकिन उमीद है कि दूसरे दिन में ये सारी कन्फूजन क्लियर हो जाएगी इस वक्त यहाँ पर जो यूमन इंटरफेस है उसको कम करने के लिए काफी चीजों का ध्यान रखा जा रहा है खासी ध्यान रखा जा रहा है एरपोर्ट को continuously sanitize किया जा रहा है और हम देख सकते हैं कि यहाँ पर भी साफ सफाई लगातार disinfection की जा रही है जिस screen से सामने जो passengers हैं बात करते हैं security से उसको भी साफ किया जा रहा है आरोगे से तू आप होना जरूरी है और आप खुद अपने boarding passes और tickets प्रिंट करके यहाँ से अंदर जा सकते हैं जब आप अंदर जाएंगे तो वो सारे protocols social distancing के आपको मद्दे नजर रखते हुए flight में बिठाया जाएगा कई flights cancel हुई लेकिन दूसरे दिन में शायद थोड़ी बहुत राहत मिल रही है क्यूंकि flight operators भी अपना schedule फिर से work करके ensure कर रहे हैं कि जो passengers ने ticket book की है वो एक स्थान से दूसरे शहर तक पहुँच जाएं आज ए ठाकूर के साथ मिलन शर्मा आज तक चीन के वोहान लाब की देशा के बाद अब लाब की टॉप शोद कर्टा सफाई देने के लिए सामने आए हैं करोना वाइरस पर कई साल से शोद करने वाली शी जैंगली ने इन आरोपों को बेवन्याद बताया कि वुहान लाब ने करोना वाइरस की खबरों को चिपाया था चीन के वुहान स्थित विशानू विज्ञान संस्थान से पूरी दुनिया में कोरोना वाइरस फैनने के अमेरिका समेट कई देशों के आरोपों के बीच जवाब देने के लिए वुहान लैब के प्रोफेसर शी जेंगली सामने आए जेंगली ने पूरे घटना करम की टाइम लाइन रखते हुए कहा कि वुहान से वाइरस फैनने की थेओरी पूरी तरह गलत है जेंगली ने कहा कि उनकी लैब ने कोरोना पर बढ़िया काम किया है जेंगली ने कहा कि कोरोना वाइरस के अधियान के लिए जेंगली ने कहा कि कोरोना वाइरस के अधियान के लिए लैब ने 30 दिसंबर 2019 के दोपहर को पहला सैंपल लिया था तब इसे निमोनिया के अग्यात कारण के तौर पर समझा गया था लेकिन बहुत कम समय के अधियान में पता चल गया कि ये कोरोना वाइरस है जेंगली के मुताबिक रोगानू का क्रम चूंकि पहले से ग्यात वाइरस से अलग था इसलिए इसका नाम नोवल कोरोना वाइरस रखा गया जेंगली ने कहा कि उनके लैब में पूरी पार दर्शिता है और हर जानकारी और डेटा सही समय पर विश्व स्वास्थ संग्ठन से साजा किया गया जेंगली के मुताबिक 12 जन्वरी को पूरा जिनॉम सिक्वेंस डवल्य एचो को दिया गया था जेंगली की सफाई में कितना दम है ये तो जाँच से सामने आएगा क्योंकि अमेरिका लगातार मांग कर रहा है किस पूरे मामले की जाँच हो अमेरिकी राश्पति ट्रम्प चीन पर कोरोना वाईरस की जानकारी छिपाने का आरूप लगा चुके है आज तक विरो